घर का माहौल अच्छा नहीं है। इसमें लोगों का व्यवहार, लोगों के ताने, मतलबी लोग, लोगों का दूर रहना, toxic behaviour, silent treatment, discourage करना, ताने मारना, डिस्ट्रैक्शंस क्रिएट करना, सब चीजें आ जाती हैं। तो आज इस इतने बड़े प्रश्न का मैं आपको उत्तर दूँगा कि घर का माहौल अच्छा नहीं है, उसी घर में जीना है तो कैसे जिए। लोग जान के आपको चिढ़ाने के लिए, आपकी प्रगति में बाधा बनने के लिए आपको ताने मारेंगे, जलील करेंगे, चार बातें बोलेंगे, चीखेंगे, नीचा दिखाएँगे। तो आपको क्या करना है? लड़ना है, युद्ध करना है, टाइम वेस्ट करना है, एनर्जी वेस्ट करनी है, उनकी इच्छा को पूरा करना है। नहीं, अपने कानों को ब्लॉक करना है। कान कैसे ब्लॉक होते हैं? रुई लगा लो, नॉइज कैंसिलेशन हेडफोन लगा लो, दरवाजा बंद कर लो। और ये जो हमारी अर्ज होती है ना, इच्छा होती है सुनने की अपने बारे में, कोई एक कोने में बैठ के हमारा नाम लेगा तो एकदम सुनाई दे जाएगा, है क्या बोल रहा है, होता है ना ऐसा। उस इच्छा को खत्म करो, नहीं सुनना मुझे, अपने बारे में कुछ नहीं सुनना, ना अच्छा ना बुरा, मुझे अपनी राह पर ध्यान देना है, मुझे क्या करना है, मेरे लिए क्या बेहतर है, इस समय में मेरे भविष्य की रचना कैसे हो सकती है, उस पर ध्यान देना है। और इसमें एक और बहुत महत्वपूर्ण चीज है, कोई चीज आपको बहुत डिस्टर्ब कर रही है, जैसे ज्यादातर मैसेज मेरे पास आते हैं कि भैया मुझे अभी करियर बनाना है, एग्जाम्स देने हैं, पढ़ाई करनी है, पर मेरी शादी की बातें हो रही हैं, घर वाले कह रहे हैं इसकी शादी करो, धक्का दो, जल्दी से जल्दी शादी करो। तो शादी का नाम सुनते ही मुझे घबराहट हो जाती है, मेरा ध्यान पढ़ाई से हट जाता है। तो अब क्या है, कोई पढ़ाई कर रहा है, लड़की कर रही है पढ़ाई, तभी घर वाले शादी की बात करने लगे जान के, वो घबरा गई, छोड़ दी पढ़ाई, पूरा दिन खराब कर दी। और ऐसा क्यों हो रहा है मैं बताऊँ, क्योंकि आपका फैसला मजबूत नहीं है, आपका व्यक्तित्व मजबूत नहीं है, आप ना कहने की हिम्मत नहीं कर सकते, अपने साथ खड़े नहीं हो। आपको पता है कि मुझे पढ़ाई करनी है, शादी अभी नहीं करनी तो नहीं करनी, कुछ भी कर लो नहीं करनी, घर से धक्के मार के निकाल दो नहीं करनी, पढ़ाई करनी है, करियर बनाना है, बनाना ही बनाना है। आप अपने स्टैंड पर क्लियर हो, मजबूत हो, तो आपको घबराहट नहीं होगी, चाहे सौ बार बात कर ले शादी की। आप डर रहे हो, खुद को कमजोर आंक रहे हो, उन पर निर्भर समझ रहे हो, वो जबरदस्ती गर्दन पकड़कर शादी कर देंगे, तभी आप घबरा रहे हो। खुद को पक्का कर लो, लोहे का बना लो, मेरा फैसला पक्का है क्योंकि वो सही है, वो मेरे भविष्य के लिए बेहतर है, कोई उसको बदल नहीं सकता। और साथ ही ऐसी बातें हो भी रही है तो कमरे में थोड़ा सा कम वॉल्यूम पे भजन चला लो, कम वॉल्यूम पे गाने चला लो, हेडफोन लगा लो, अपना काम करो, पढ़ाई करो। दोस्तों, अपनी दिनचर्या में व्यस्त होना और मस्त होना सबसे जरूरी है। दूसरों के प्रति अपनी जिम्मेदारी निभाओ, जो काम आपको सौंपे गए, जो सही हैं, जो आपकी प्रोग्रेस को ब्लॉक नहीं कर रहे, वो काम करो और मुक्त हो जाओ। बाकी समय आपका अपने लिए होना चाहिए। घर वालों को ये बात पता होनी चाहिए कि इंसान कर्तव्यबद्ध है, कर्तव्य निभाता है, लेकिन जब ये कोई काम कर रहा होता है तब हम इसको डिस्टर्ब नहीं कर सकते, कोई और काम नहीं करेगा। ये समय इसकी पढ़ाई का है, ये पढ़ाई ही करेगा, उस समय कुछ और नहीं करेगा या करेगी। चाहे मैं डांट लूं, गाली दे लूं, वो काम रुकवा दूं, पर ये दूसरा काम नहीं करेगी उस समय। हम इसे डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं पर मजबूर नहीं कर सकते कि कुछ और कर ले। ये इसका पार्क में जाके एक्सरसाइज करने का समय है, तो चाहे कितनी ही मस्ती करनी हो, ये नहीं करेगा, वहीं जाएगा। या जिम में जाने का समय वहीं जाएगा, मंदिर जाने का समय वहीं जाएगा। पूरे दिन काम करके ये समय इसके टीवी देखने का है, ये टीवी ही देखेगा, टीवी ही देखेगी, उस समय हम इसे डिस्टर्ब नहीं कर सकते। इस तरीके की वाइब आपको देनी है। दोस्तों, घर के अंदर ना, चाहे आपका घर बड़ा हो, बंगला हो, छोटा हो, कैसा भी घर हो, घर घर होता है, घर के अंदर हमेशा एक छोटा सा कोना अपने लिए बना लो। कुछ चीजें अपने काम की वहां रख ली, पॉजिटिव चीजें रख ली। भगवान की छोटी सी मूर्ति हो गई, कोई पॉजिटिव पोस्टर लगा दिया, एक कुर्सी लगा दी, एक पौधा लगा दिया, कोई अपनी पसंदीदा तस्वीर लगा ली वहां पर। तो उस कोने को देखते ही आपको पॉजिटिव वाइब आनी चाहिए और ज्यादातर समय वहां बिताना है। कोई भी पढ़ाई करनी है, एंटरटेनमेंट करना है, कुछ भी करना है, वहां बैठ के शांति से कर रहे हैं। वो छोटा सा कोना आपको पॉजिटिव वाइब देना चाहिए। बिल्कुल सफाई रखो, धूप बत्ती जलाओ, चाहे हल्के हल्के भजन चल रहे हो, वो जगह वो कोना आपका है। पूरे घर के माहौल से अलग उस कोने का माहौल आपके लिए है। वो घर के अंदर आपके लिए एक छोटा सा घर है। अगर घर के अंदर का माहौल बहुत खराब है तो आपका जीवन उस घर के बाहर होना चाहिए। वो घर आपके लिए रहने के लिए छत है। आपका फोकस अपने जीवन के भविष्य पर जो उस घर से अलग है उस पर होना चाहिए, अपने करियर पर, घर के बाहर जो दोस्त हैं, मित्र हैं, उन पर होना चाहिए। जो एक्टिविटीज घर के बाहर हो रही हैं, खेल कूद हो रहा है, लाइब्रेरी है, पढ़ाई हो रही है, उन पर आपका फोकस होना चाहिए। और वो सब भी नहीं है तो कुछ समय बाग में बिताओ, पार्क में बिताओ, सुबह का समय, शाम का समय, कुछ समय मंदिर में बिताओ, पढ़ना है लाइब्रेरी में जाकर पढ़ लो। ये मकान आपका घर नहीं है, ये सिर्फ आपके लिए छत है, तो उस पर आपको रिलाय नहीं करना जब माहौल इतना खराब है। दोस्तों, आपका इरादा हमेशा नेक होना चाहिए, सबका भला हो, सब खुश रहें, सबकी मदद करने का, बिना किसी एक्सपेक्टेशन के। मैं अच्छा हूं, मुझे अच्छा ही करनी है और अपने लिए भी अच्छा करना है, अपने जीवन में खुश रहना। तो आपकी किसी इंसान के प्रति जिम्मेदारी है। जैसे मेरे पास मैसेज आते हैं कि भैया मेरे पिताजी बहुत टॉक्सिक थे, उन्होंने हमारा बहुत बुरा करा, पर आज वो बहुत बुजुर्ग हो गए हैं, उन्हें हमारी जरूरत है, पर मेरा मन नहीं करता मैं उनका कुछ करूं। तो मेरा जवाब यह था, पिताजी बुरे हैं तुम तो बुरे नहीं हो। उन्होंने गलत किया, वो तुम्हारे लिए सीख है कि मुझे कैसा नहीं बनना। तुम्हारा फर्ज क्या है कि पिताजी को बुढ़ापे में कमी ना हो, अपना वो फर्ज पूरा करो और वहां से निकल लो। उन्होंने अपना फर्ज पूरा नहीं किया, वो उनकी गलती थी, वो उनके कर्म थे। टिट फॉर टैट नहीं करना, अपनी पर्सनैलिटी को स्ट्रांग रखना है। मैं जो हूं मैं वो हूं। आपके अंदर कोई गिल्ट नहीं होना चाहिए कि मैंने अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाई, मैं उनके जैसा ही बन गया। तो जिस इंसान का मन क्लियर होगा, मन साफ होगा, उसे पता है मैं अच्छा इंसान हूं, मैं सबकी मदद करता हूं, सबके लिए खड़ा हूं, जो मैं कार्य कर रहा हूं, कर्म कर रहा हूं, वो मेरे लिए जरूरी है, वो सही है। ये नहीं कि दारू पी रहे हो और घर वाले टोक रहे हैं तो घर वाले गलत हो गए, वो टॉक्सिक हो गए तो आप टॉक्सिक हो। किसी इंसान से चार दिन के लिए मिले, उसके साथ भाग रहे हो, प्रेम में पागल हो गए, अट्रैक्शन में पागल हो गए और घर वाले मना कर रहे हैं तो घर वाले गलत हो गए, ऐसा नहीं है। घर वाले भी बहुत सही होते हैं, वो बहुत समझदार है। ये मैं उनके लिए कह रहा हूं कि जो पढ़ाई करना चाहते हैं घर वाले नहीं करने दे रहे, करियर बनाना चाहते हैं घर वाले मना कर रहे हैं। कोई घर में ऐसा इंसान है जो बहुत नेगेटिव है, आपका बुरा चाहता है, ये उन चीजों की बात कर रहा हूं, तो भी आपका मन, आपकी कॉन्शियंस क्लियर होनी चाहिए। मैंने इसका कुछ बुरा नहीं किया, जो ये हरकत कर रहा है मैं उसके लायक नहीं, I don't deserve that, इसलिए आई वोंट टेक that. तो सबसे पहले make sure that you are not toxic. दोस्तों ये बात बच्चों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अक्सर क्या होता है, हमारे घर में माहौल अच्छा नहीं होता, कुछ गलत हो रहा होता है। कोई एक इंसान शराब बहुत ज्यादा पी रहा है, कोई इंसान गाली गलौच बहुत ज्यादा कर रहा है, माता पिता में बहुत ज्यादा लड़ाई हो रही है, कई बार मारपीट भी होती है कई घरों में। तो घर का माहौल किसी भी कारण से अच्छा नहीं है तो हम उसी हिसाब से कंडीशन हो जाते हैं, हम उस चीज को नॉर्मलाइज कर देते हैं, सही मानने लगते हैं कि ऐसा होता है कि अगर मेरे घर में पति पत्नी में मारपीट हो रही है, माता पिता में मारपीट हो रही है, तो मतलब माता पिता में या पति पत्नियों में मारपीट होती होगी। मैं ये चीज अपने जीवन पर भी लागू करने लग जाता हूं। घर में कोई बहुत ज्यादा गाली देता है तो मुझे लगता है गाली देना सही है, मर्दानगी की पहचान है। मैं भी बाहर जाके गाली देने लग जाऊंगा, मैं भी नेगेटिव बन जाऊंगा। मेरे घर में मतलबी पना हो रहा है, लोग मतलब के लिए जी रहे हैं, अपने काम से काम रख रहे हैं, तो मुझे लगेगा ये नॉर्मल है, मैं भी मतलबी बन जाऊंगा। तो अगर आपको एहसास है कि आपके घर में कोई चीज, कोई काम गलत हो रहा है, तो एहसास करो कि वो नॉर्मल नहीं है, वो एबनॉर्मल है, वो गलत है और मुझे वैसा नहीं बनना, मुझे उससे सीखना है कि क्या नहीं करना जीवन में। तभी आप एक अच्छे इंसान बन पाओगे, अपने आप को सही रख पाओगे। कई बच्चे देखते हैं कि पिताजी रोज पी रहे हैं, रोज ड्रिंक कर रहे हैं, तनाव में ड्रिंक करते हैं, ड्रिंक करना अच्छा ही होता होगा। पी के उनका व्यवहार देख रहे हो खराब हो गया, तनाव बढ़ते जा रहा है, सेहत गिरती जा रही है, घर में व्यवहार सही नहीं है। ये देखो ना कि उसके नुकसान क्या-क्या हो रहे हैं, तो मुझे वो बिल्कुल नहीं करना। आपके अंदर इतनी समझ होनी चाहिए कि लोग जो आपको जज कर रहे हैं, जो आप पे ठप्पे लगा रहे हैं, उन ठप्पों से आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए।
खासकर मतलबी होने का ठप्पा, इनडिफरेंट होने का ठप्पा, कि ये तो अलग थलग रहने लगा, ये अलग ही। और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, जब लोग बहुत ज्यादा नेगेटिव होते हैं, जो आपको ताने मार रहे हैं, जलील कर रहे हैं, गालियां दे रहे हैं, रोक रहे हैं सही काम करने से, जैसे पढ़ाई, तो आपको उनके साथ समय बिताना कम करना होगा। मिनिमम से मिनिमम इंटरेक्शन करना है, सिर्फ काम की बात करनी है, मुस्कुराते हुए करनी है और वहां से निकल जाना है। एंगेजमेंट जीरो कर लेना है, मिनिमम कर लेना है। और वो करना आसान नहीं होगा। जैसे ही कोई लड़ाई का विषय आया वहां से निकल गए, वो इरिटेट कर रहे हैं, कुछ गलत कह रहे हैं, वहां से निकल गए, कुछ पूछ रहे हैं, काम की बात का जवाब दिया, निकल गए। आपको जज किया जाएगा, वो इंसान बेवकूफ तो है नहीं, बोलेगा देखो मतलब ही नहीं रख रहा, अपने ही काम से काम रख रहा है। पर आप इस ठप्पे के लिए मत जियो कि आपको अच्छा बताया जाए, बेस्ट बताया जाए, कि आप अच्छे इंसान हो तो वो आपको अच्छा ही बोले। इस ठप्पे के लिए मत जियो। आपका मकसद होना चाहिए घर में रहते हुए बुराइयों से बचकर अपनी राह बनाना, सुख से रहना, मुक्त होकर रहना, स्ट्रेस फ्री रहना और अपने जीवन का निर्वाह करना। लोगों से रंजिशें मत रखो, अपने आप को मुक्त रखो। जितनी रंजिश रखोगे वो इंसान आपके मन में बस जाएगा, पूरे दिन उसके ख्याल आएंगे, गुस्सा आएगा, कैसे बदला लूं, कैसे रिएक्शन दूं, छोटी से छोटी बातें उसकी आपको चुभेंगी, अपने जीवन से ध्यान हट जाएगा। मतलब मत रखो, लेकिन माफ करते चलो। ये इंसान ऐसा ही है, बचकाना है, गलत है, इसका स्वभाव ही ऐसा ही है, क्या करे, मुझे इससे मतलब कम रखना है, दुश्मनी नहीं पालनी। तो अपनी बॉडी लैंग्वेज को पॉजिटिव रखो, उसको ये मत दिखाओ कि आपकी उससे दुश्मनी या रंजिश है, या बदतमीजी किसी से मत करो। प्रेम से भाव करो, क्योंकि आपका व्यवहार, आपका स्वभाव अच्छा है। रिस्पेक्टफुली ग्रीट करो, अपनी जिम्मेदारियों का निर्वाह करो और मुक्त हो जाओ, आगे बढ़ जाओ, अपने जीवन पर ध्यान लगाओ। इससे उस इंसान को मौका भी नहीं मिलेगा आपकी बुराइयां करने का या अपने आप को सही प्रूव करने का। कभी भी अग्रेशन मत दिखाओ, घर में गुस्से का भाव मत पैदा करो, वो माहौल पैदा मत करो। इससे बेहतर है अपने में मस्त रहो, अपने जीवन में व्यस्त रहो, अपने रूटीन को अच्छा बनाओ। पूरे दिन कुछ ना कुछ करते रहना है, कभी किताब पढ़ ली, कभी गाने सुन लिए, कभी टीवी देख लिया, कभी पढ़ाई कर ली, कभी काम कर लिया, कभी भजन कर लिए, पूरे दिन बिजी रहो। और अग्रेसिव होने का सीधा सीधा मतलब है कि अपने मन की स्थिति को बिगाड़ना, पीस ऑफ माइंड को लूज करना, अपनी खुशियों को खोना। तो अपनी खुशियों के लिए, मन की शांति के लिए आपको सेल्फिश होना पड़ेगा। मुझे अग्रेसिव होना ही नहीं, किसी से बहसबाजी लड़ाइयां करनी नहीं, मेरे मन को हमेशा शांत रहना है। मन की शांति आपका अल्टीमेट मोटिव होना चाहिए। चाहे उसके लिए लोगों से दूरी बनाओ, कमरे के भीतर रहो, अपने आप से मतलब रखो, बिजी रहो। एक हमारे अंदर बड़ी इच्छा होती है इंसानों में टोकने की, इंटरप्ट करने की, लड़ाइयों में घुसने की। देखा होगा ना सड़क पे दो आदमी बहस कर रहे हैं, भीड़ इकट्ठी हो जाएगी। कोई छोटा सा एक्सीडेंट हो गया, गाड़ी टकरा गई, किसी को चोट नहीं पहुंची, भीड़ इकट्ठी हो जाएगी। मजे लेने के लिए, देखने के लिए, इंटरप्ट करने के लिए, अपनी एडवाइस देने के लिए, ये हम सब में आदत होती है। तो घर के किसी कोने में लड़ाई चल रही है, माता पिता की बहस हो रही है, तुरंत सबको छोड़ के पहुंचेंगे। या भाई बहन की बहस हो रही है, किसी की भी बहस हो रही है, तुरंत पहुंचेंगे। चाहे आपके विषय में हो, किसी और के विषय में हो, कोई भी डिस्कशन हो रहा है, बहसबाजी हो रही है, आपके लिए कुछ बहुत जरूरी काम है इस समय, तो उस काम पर ध्यान होना चाहिए, उस अर्ज को, उस इच्छा को खत्म करना है। किसी बहस का आपको हिस्सा नहीं बनना, ये बात खासकर स्टूडेंट्स के लिए कह रहा हूं। बहस तब करना जब पावर की स्थिति में हो, अपना निर्वाह खुद कर पा रहे हो, वरना अपना सारा ध्यान पढ़ाई में लगाओ। ये रिश्ते नाते, बहसबाजी या डिस्कशन, ये सब चलते रहेंगे, शादी ब्याह के, लोगों की बुराइयों के, कौन अच्छा है कौन कैसा है, ये सब बातें जीवन भर चलती रहेंगी। अभी अपना ध्यान पढ़ाई पर दो, काम पर दो। और इन जनरल भी कह रहा हूं, नेगेटिव बातों पे कम से कम ध्यान दे दोस्तों। जीवन को सकारात्मक रूप देने के लिए नकारात्मकता को हटाना पड़ेगा। बिचिंग चल रही है, गॉसिपिंग चल रही है, दूर रहो इनसे। बिना बात के लोग लड़ते रहते हैं, उनसे दूर रहो। एक्साइटेड मत हो, क्यों लड़ रहे हैं, अब क्या होगा, एक्साइटेड मत हो, दूर रहो। हल नहीं निकाल सकते, दूर रहो। अपने उस कोने में जाके बैठ जाओ। आपके घर में सांप निकल कर आया, आप क्या करोगे? उसको वहीं रहने दोगे जहां वो है, थोड़ा दूर चले जाओगे, थोड़ा दूध भी रख दो चाहे तो, और सांप को पकड़ने वाले को चुपचाप फोन कर दोगे। उस सांप से मुक्केबाजी तो नहीं करोगे, या जो डिस्कवरी में शोज देखे उसके हिसाब से उसको पकड़ने की कोशिश तो नहीं करोगे। तो ऐसे ही जो नेगेटिव लोग होते हैं, टॉक्सिक लोग होते हैं, जो आपका बुरा चाहते हैं, उनसे बहसबाजी नहीं करनी, उनको गलत साबित नहीं करना। वो जो कह रहे हैं बोल दो हाँ ठीक कह रहे हो, आप तो समझदार हो, आप तो सब जानते हो, आप तो अंतर्यामी हो, आप तो प्रभु, आपकी बात कभी गलत हो नहीं सकती। हाँ मैं जरूर करूंगा, बिल्कुल सुनूंगा, बिल्कुल छोड़ दूंगा प्रगति, बिल्कुल छोड़ दूंगा पढ़ाई, बिल्कुल सही। हाँ मैं हाँ मिलाओ, ताकि वो आगे कुछ बोल ही ना पाए, बहसबाजी कर ही ना पाए, चीख ही ना पाए, और वहां से निकल लो और चलो अपने हिसाब से, जियो अपने हिसाब से, करो वही जो आपको करना है। फिर बुलाए, तूने ऐसा क्यों किया, सॉरी गलती हो गई, आगे से आपके हिसाब से चलो। फिर बुलाए, फिर वही करो, अपना काम निकालो, अप्रिशिएट करो, तारीफ करो उनकी। आपकी सलाह तो हमेशा बढ़िया होती है, आपकी सोच बिल्कुल सही है, नहीं पढ़ना चाहिए लड़कियों को, बिल्कुल सही कह रहे हो, चाहे आप खुद लड़की हो, पर फिर जाके पढ़ाई करो। लोगों को एंगेज नहीं करना, खासकर नेगेटिव लोगों को। कंफ्यूज कर दो उनको, मैनिपुलेट कर दो उनको कि वो कुछ कह ही ना पाए, ज्यादा ना कह पाए, और आप अपने कर्म करते रहो। Thank you and all the best.